Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज की वीडियो में मैं आपके साथ keratin nutrition treatment creamy hair mask का रिव्यू प्लस डेमो शेयर करने लगी हूँ। आज की वीडियो में मैं बताऊंगी कि आपको इस मास्क को कैसे यूज़ करना है, कितनी बार यूज़ करना है, क्या क्या आपको इसके अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे, इसका पूरा रिव्यू एंड डेमो आपके साथ शेयर करूँगी। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग या केराटिन अगर आपने करवाई है तो आप ये वाला मास्क यूज़ कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ये भी मैं आपको आज की वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए गाइस, सबसे पहले आप इस मास्क का एक रिव्यू देख लीजिए। तो गाइज़ ये है keratin nutrition treatment creamy hair mask. इसे मैंने अपने लोकल मार्केट स्टोर से बाय किया है। इजीली आप लोकल मार्केट स्टोर से या ऑनलाइन भी इसे मंगवा सकते हैं। बहुत ही अच्छा वाला मास्क है, काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी आपको मिल रही है। 800 ग्राम हम आपको इसकी क्वांटिटी मिलेगी। 300 रुपीज़ इसका प्राइस है, बट मैंने 200 रुपीज़ में अपने लोकल मार्केट स्टोर से बाय किया है। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं, फ्रीजी रहते हैं, डल है आपके बाल, डैमेज हेयर हैं, तो आपके बालों को ये रिपेयर करेगा, आपके बाल बिल्कुल स्मूथ सिल्की सॉफ्ट बन जाएंगे। तो गाइज़ अगर आपने रिबॉन्डिंग, स्मूथनिंग या केराटिन करवाई है तब भी आप इस मास्क का यूज़ कर सकते हैं। गाइस स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाने के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं क्योंकि हमारे बालों पर बहुत ही ज़्यादा केमिकल का यूज़ किया जाता है। ऐसे में आप इस मास्क का यूज़ करके देखिए, ये बिल्कुल क्रीमी मास्क है। इससे आपके बाल इतने ज़्यादा सॉफ्ट, सिल्की एंड शाइनी हो जाएंगे, ड्राइनेस बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। काफ़ी ज़्यादा रीज़नेबल मास्क है, काफ़ी कम प्राइस में सिर्फ 200 रुपीज़ में आपको इसकी 100 ग्राम क्वांटिटी मिल रही है। काफ़ी टाइम तक आप इसे यूज़ कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप इसे यूज़ कैसे कर सकते हैं। मैं दो तरीक़ों से इस मास्क को यूज़ करती हूँ, वो मैं आप, आपको आगे बताऊँगी डेमो में कि मैं इसको किस किस तरह से यूज़ करती हूँ। तो गाइज़ आप इसके प्राइस की बात करें तो 300 रुपीज़ इसका प्राइस है और क्वान्टिटी इतनी ज़्यादा अच्छी मिल रही है, पूरा डब्बा ऊपर तक भरा होता है, क्रीमी इसका टेक्सचर है, इतना स्मूथ ये बालों को बना देता है, इतना सिल्की और शाइनी बना देता है कि आपके बालों में बिल्कुल भी टेंगल्स नहीं पड़ेंगे। अगर टेंगल्स नहीं पड़ेंगे तो हेयर फॉल भी नहीं होगा। तो गाइज़ अगर आप कोई अच्छा मास्क ट्राई करना चाहते हैं या फिर आपने स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाई है, कोई अच्छा मास्क ट्राई करना चाहते हैं तो आप keratin nutrition treatment creamy hair mask try करके देखिए, इसके रिज़ल्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। गाइज़ अगर आपने स्मूथनिंग नहीं भी करवाई तब भी आप इस मास्क का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप अपने बालों की अच्छी केयर करना चाहते हैं, अपने बालों को बहुत ही सुंदर बनाना चाहते हैं, सिल्की सॉफ्ट बनाना चाहते हैं, तब भी आप इस मास्क का यूज़ कर सकते हैं। गाइज़ अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है तो आपको प्रोफेशनल प्रोडक्ट का ही यूज़ करना चाहिए। सबसे पहले तो मास्क का यूज़ करने से पहले आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए, आपने हेयर वॉश किया होना चाहिए। मैं बायोलॉज के प्रोडक्ट यूज़ करती हूँ, मुझे एक साल हो गया रिबॉन्डिंग करवाए हुए और मैं बायोलॉज के प्रोडक्ट ही यूज़ कर रही हूँ। गाइज़ जब भी आप शैम्पू का यूज़ करते हैं ना, उसको, उसे इस तरह से यूज़ कीजिए। इससे जो भी शैम्पू में थोड़े बहुत केमिकल होंगे ना, वो आपके बालों पर बिल्कुल भी असर नहीं करेंगे। आपको हेयर फॉल की प्रॉब्लम नहीं होगी, किसी भी तरह की स्कैल्प इन्फेक्शन की आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए, शैम्पू को मैंने पानी में मिक्स किया, मैं अपने सारे बालों पर ये पानी डाल रही हूँ। इससे शैम्पू लेदर भी बहुत ज़्यादा अच्छा करता है। मास्क का यूज़ करने से पहले आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। गंदे बालों पर आप मास्क का यूज़ नहीं कर सकते हैं। इससे आपके बालों को नुकसान भी होगा और आपके बालों पर कोई भी अच्छा रिजल्ट देखने को आपको नहीं मिलेगा। इसीलिए आपके बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन होने चाहिए। तो सबसे पहले मैं हेयर वॉश कर रही हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं इस मास्क को दो तरीक़ों से यूज़ करती हूँ। एक तो मैं इसे एज अ कंडीशनर यूज़ करती हूँ और एक मैं इस मास्क को एज अ मास्क भी यूज़ करती हूँ पंद्रह दिनों में एक बार। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई रहते हैं, जब हम स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग या केराटिन करवाते हैं तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं क्योंकि हमारे बालों पर बहुत ज़्यादा केमिकल का यूज़ किया जाता है। अगर आपने रिबॉन्डिंग स्मूथनिंग नहीं करवाई तो भी आपके बाल अगर बहुत ड्राई हैं तो आप इसे एज अ कंडीशनर यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम कंडीशनर का यूज़ करते हैं सेम वैसे ही आपको ये वाले मास्क का यूज़ करना है। आपके बालों की ड्राइनेस बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी, आपके बाल बिल्कुल सॉफ्ट, सिल्की, स्मूथ, शाइनी हो जाएंगे, बालों की लेंथ इंक्रीज़ होगी, बिल्कुल क्रीमी इसका टेक्सचर है। तो देखिए, सबसे पहले मैंने शैम्पू किया है ताकि मेरे बाल बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो जाएं, बिल्कुल साफ़ हो जाएं, क्योंकि मुझे इस मास्क को एज अ कंडीशनर ही यूज़ करना है। अगर आपके बालों पर ऐसी कोई भी ड्राइनेस की प्रॉब्लम नहीं है तो आप इस मास्क को पंद्रह दिनों में एक बार वेट हेयर पर यूज़ कर सकते हैं, फिर भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो देखिए, अब मैं मास्क यूज़ करने लगी हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं इसे एज अ कंडीशनर यूज़ कर रही हूँ, तो हेयर वॉश करने के बाद उसी वक्त मैंने ये वाला मास्क लिया है। आप इसकी क्वांटिटी देख सकते हैं कि मैंने कितनी क्वांटिटी ली है। अपने हाथों पर आपको मास्क को अच्छी तरह से रब करना है। सबसे पहले आपको इसे लेंथ पर लगाना स्टार्ट करना है। आपको अपने बालों को स्ट्रेच करना है। स्ट्रेच कर कर के आपको इस मास्क को लगाना है। जैसे कि हम बालों को थोड़ा-थोड़ा खींचते हैं, उस तरह से आपको इस मास्क को लगाना है। इससे कि सारे बालों पर मास्क अच्छी तरह से लग जाएगा। बहुत कम आपको इसकी क्वांटिटी लेनी है क्योंकि इसका टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा क्रीमी है, तो वो बहुत ही अच्छा लेदर करता है। कम से कम दो मिनट के लिए आपको इसे लेंथ पर आपको इसे लगाना है, स्ट्रेच कर कर के लगाना है। जो भी अमाउंट आपके हाथों में बच जाती है उसे आप स्कैल्प पर लगाइए। तो देखिए, इस तरह से बालों की पार्टीशन करके आपको फिंगर्स की हेल्प से अपने पूरे बालों पर ये वाला मास्क ऑब्जर्व होने देना है।
दो से तीन मिनट के लिए आपको इस तरह से मास्क लगाना है। इससे आपको इतने अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे ना। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई है ना तो आप इसे एज अ कंडीशनर यूज़ करके देखिए, आपको बहुत ही अमेजिंग वाले रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो देखिए guys, after two to three minutes मैंने अब मास्क अच्छी तरह से अपने बालों पर लगा रहने दिया है। इसके बाद अब मैं अपने बालों पर पानी डाल रही हूँ। मास्क लगाने के बाद आपको ना तो शैम्पू का यूज़ करना है, सिर्फ साफ़ पानी अपने बालों पर डालना है। तो देखिए गाइस, अच्छी तरह से सारा मास्क मैंने अपने बालों में से निकाल लिया है। इसके बाद आप बन बना लीजिए और अपने बालों को नेचुरली एयर ड्राई होने दें। तो गाइस देखिए, मैंने अपने बालों को नेचुरली एयर ड्राई होने दिया। आप मेरे बालों की लुक देख सकते हैं। अभी मैंने किसी भी सीरम का यूज़ नहीं किया, कोई भी कंडीशनर का मैंने यूज़ नहीं किया, जस्ट मैंने शैम्पू किया और मास्क को एज अ कंडीशनर यूज़ किया है। मुझे स्मूथनिंग करवाए वन ईयर हो चुका है, एक साल हो चुका है मुझे स्मूथनिंग करवाए हुए, और आफ्टर वन ईयर भी आप मेरे बालों की लुक देख सकते हैं कि ना तो मेरे बालों पर कोई बैंड पड़ा है, ना ही स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम है। बिल्कुल smooth, silky and soft shiny मेरे बाल हैं। तो गाइज़ अगर आप भी कोई अच्छा मास्क ट्राई करना चाहते हैं तो आप ये वाला मास्क ज़रूर ट्राई करके देखिए। ईज़िली आप लोकल मार्केट स्टोर से और ऑनलाइन भी ये वाला ये वाला मास्क आप बाय कर सकते हैं। आप मेरे बालों की लुक देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। अगर आपने स्मूथिंग रिबॉन्डिंग केराटिन नहीं भी करवाई तब भी आप इस मास्क का यूज़ कर सकते हैं। आपकी ड्राइनेस की प्रॉब्लम कम होगी। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा फ्रीजी रहते हैं, रफ़ रहते हैं, डल डल से हेयर है, डैमेज हेयर है, तब भी आप इस मास्क का यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ स्मूथनिंग वाले बालों पर ही हम ये वाला मास्क यूज़ कर सकते हैं। तो आप इसे एज अ कंडीशनर भी यूज़ कर सकते हैं और एज अ मास्क भी यूज़ कर सकते हैं। होप गाइस आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप स्मूथनिंग, रिबॉन्डिंग, केराटिन से रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जिसमें आप बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए गाइज़, अब मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। तब तक के लिए thank you, bye.